हे गाइस, नमस्कार, welcome back to my channel Indian Mumma and baby. आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। आज के वीडियो में आज आप जानने वाले हैं बेबी गर्ल और बेबी बॉय होने के सिम्टम्स के बारे में। काफ़ी महिलाओं की ये जिज्ञासा होती है होने वाले बच्चे को लेकर कि आने वाला बच्चा बेटा है या बेटी है, हमें कैसे पता चलेगा। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाला है। तो दोस्तों आज का वीडियो पूरा देखिएगा, समझ में आपको आ जाएगा। और हम आपको ये भी बताएंगे दोस्तों कि ये लक्षण लड़का और लड़की होने के कितने वर्क करते हैं। अगर आप में थोड़े से भी ज़रा से भी नज़र आते हैं तो आपके चांस कितने बनते हैं, इस टॉपिक पे भी बात होगी। और वाकई में क्या ये लक्षण सही साबित होते हैं या फिर नहीं, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगी। बस आपको क्या करना है गाइस, पूरा वीडियो देखना है। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लें। पास में घंटी को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि गाइस हमारी हर आने वाली videos की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस एक बात का ध्यान रखें, वीडियो बनाने का मतलब सही जानकारी देना है और आपको जागरूक करना है ताकि आपके मन में चल रहे डाउट लड़का और लड़की होने के लक्षणों को लेकर वो क्लियर हो सके। तो चलिए जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। दोस्तों जो पहला लक्षण है वो है महिला की नींद से कैसे पता करें आने वाला बच्चा बेटा है या फिर बेटी है। तो दोस्तों माना जाता है कि अगर गर्भवती स्त्री को नींद बहुत ही ज़्यादा आती है, काफ़ी महिलाओं को ये चीज़ होती है कि ज़्यादा नींद आती है और काफ़ी महिलाओं के साथ ऐसी प्रॉब्लम होती है जिन्हें बिल्कुल भी नींद नहीं आती है, नींद उनकी पूरी भी नहीं हो पाती है। तो दोस्तों माना जाता है कि अगर गर्भावस्था के दौरान आपको कम नींद आती है तो ऐसे में लड़का होने के चांस होते हैं, और अगर आपको ज़्यादा नींद आ रही है, पूरा दिन आलस आता है, तो ऐसे में ये निशानी लड़की होने का संकेत देती है। लेकिन दोस्तों सच्चाई ये है कि जब आपकी pregnancy कंफर्म होती है तो आपकी बॉडी में काफ़ी हार्मोन्स रिलीज़ भी होते हैं और हार्मोन्स का जो लेवल है वो अप डाउन होता है। और हार्मोन्स का लेवल जब अप डाउन होता है तो आपको या फिर नींद ज़्यादा आएगी या फिर नींद कम आएगी, और यही इसकी सच्चाई है। तो ये जो लक्षण होता है दोस्तों आपकी बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है, आपके हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करता है। आइए जान लेते हैं एक और लक्षण के बारे में जो बहुत ही ज़्यादा सही माना जाता है। दूसरा जो लक्षण है वो ये है कि अगर गर्भावस्था के दौरान आपकी नाभि अंदर की साइड ज़्यादा है तो ये निशानी लड़की होने का संकेत देती है। अगर आपकी जो नाभि बटन है वो बाहर निकल आई है तो ये लड़का होने की निशानी होती है। काफ़ी महिलाओं के साथ ऐसी नाभि बटन देखने को मिलती है जिनकी नाभि एकदम से बाहर निकल आती है, और ये चीज़ खासकर कि तीसरी तिमाही जब आपका pregnancy का थर्ड ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है तो आपको ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि जब आपका सातवां, आठवां, नौवां महीना स्टार्ट होता है, pregnancy का तीसरा तिमाही स्टार्ट होता है, तो आपके बच्चे की ग्रोथ अं-, अंदर से एकदम से होने लगती है, बच्चे का विकास अच्छे से हो जाता है, तो आपकी जो नाभि बटन है वो भी एकदम से बाहर निकल आती है। आखिर नाभि बटन बाहर निकलती क्यों है, क्यों निकलती है? क्योंकि दोस्तों अंदर से दबाव पड़ता है, प्रेशर पड़ने की वजह से आपकी नाभि बटन बाहर निकल आती है।
और नाभि बटन थोड़ी अंदर क्यों रहती है? क्योंकि अगर आपके बच्चे की पोजीशन पेट के निचले हिस्से में है तो ज़ाहिर सी बात है आपकी जो नाभि बटन है वो बाहर ज़्यादा नहीं निकलेगी। तो इसका लड़का और लड़की होने से बिल्कुल भी लेना देना नहीं है। इन दोनों लक्षणों का लड़का लड़की से बिल्कुल भी संबंध नहीं है, क्योंकि इन लक्षणों का कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है दोस्तों। और जब साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है तो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर भी नहीं होना चाहिए। ये सिर्फ हमारे हार्मोन्स के ऊपर और बच्चे की पोजीशन के ऊपर ही ये लक्षण डिपेंड होते हैं। तो आशा करते हैं गाइज आप लोग समझ गए होंगे। अगर हमारी वीडियो से आपको सही जानकारी लगी है, अगर आपको मिली है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और प्यारा सा comment भगवान के नाम से अवश्य करें ताकि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। बस मैं आपसे यही कहना चाहती हूँ कि इन लक्षणों पर कभी भी विश्वास ना करें, क्योंकि कोई भी लक्षण हंड्रेड परसेंट तक वर्क नहीं करता है। ये सिर्फ आपकी बॉडी और हार्मोन्स के ऊपर ही डिपेंड होते हैं। तो चलिए आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक पर। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपने होने वाले बच्चे का ध्यान रखें, अच्छी डाइट लें ताकि आपका होने वाला बच्चा एकदम स्वस्थ पैदा हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।